Cripps Mission क्या था, इस चीज को समझने के लिए आपको कुछ चीजें समझनी होंगी। Cripps Mission का जो टाइम था आने का वह था 23 मार्च 1942। यह डेट आप सभी याद रखिएगा क्योंकि कई सारे एग्जाम में पूछा जाता है। Cripps Mission के भारत पहुंचने के पहले की घटना के बारे में बात करते हैं कि आखिर वह कौन सा माहौल तैयार हुआ था जो कि Cripps Mission को भारत आना पड़ा, या कोई ऐसा उद्देश्य बनाकर मशीन को लॉन्च वॉन्च करने वाली बात नहीं कही गई है। ये एक ग्रुप है जो कि तैयार किया गया है कुछ उद्देश्य और प्रारूप या ड्राफ्ट के साथ, जो कि भारत आ रहा है उन ड्राफ्ट को बताने के लिए कि उसमें क्या है। इसे ही Cripps Mission का नाम दिया गया है। तो द्वितीय विश्व युद्ध का समय था और यह द्वितीय विश्व युद्ध की जो घोषणा है वह 1 सितंबर 1939 को हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध की यह जो तारीख की घोषणा की गई थी, इसी दिन से सारी चीजें और सभी माहौल तैयार होना स्टार्ट होता है। द्वितीय विश्व युद्ध की जब यह तारीख की घोषणा की गई तो पूरा विश्व परेशान था, क्योंकि यह पूरे विश्व स्तर पर युद्ध होने वाला था। काफी सारी चीजें बेकार होने वाली थी, क्या होने वाला है, लोगों के मन में कई सारे सवाल आ रहे थे। द्वितीय विश्व युद्ध में कुछ देश ऐसे थे जो कि इस विश्व युद्ध का कारण ही बने थे। द्वितीय विश्व युद्ध में कुछ देश ऐसे थे जो कि मेन या मुखिया का काम कर रहे थे, उन्हीं के वजह से यह द्वितीय विश्व युद्ध हो रहा था। द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका, रूस और चीन एक गुट में बटा हुआ था। दूसरे गुट में जर्मनी, इटली और जापान, इन दोनों के बीच युद्ध हो रहा होता है। अब इसी बीच क्या होता है कि जापान की शक्ति बढ़ती है। जापान क्या करता है कि ये सबसे पहले ऐसे देश में जो कि ब्रिटेन के अंडर में होते हैं, ब्रिटेन के औपनिवेशिक राज्य होते हैं, उनको हथियाने लगता है। कई अलग-अलग ऐसे देश होते हैं, उनको ये हथियाता है। इस वजह से ब्रिटेन परेशान होता है क्योंकि उसमें एक देश है भारत। अब जापान भारत की ओर बढ़ रहा था, इस वजह से ब्रिटेन के लिए सबसे बड़ी परेशानी का विषय था। द्वितीय विश्व युद्ध के इस माहौल में चीनी राष्ट्रपति, लेबर पार्टी के नेता, अमेरिकी राष्ट्रपति, ये सभी लोग मिल करके दबाव डालते हैं कि आपको भारत का सहयोग लेना ही होगा। अब इन सभी का जब दबाव ब्रिटेन पर पड़ता है तो फिर क्या करते हैं कि एक मिशन तैयार किया जाता है। उसके लिए क्या करते हैं कि लेबर पार्टी, इसके जो नेता हैं, और इसके साथ ही क्या करते हैं कि ब्रिटेन के कैबिनेट के कुछ सदस्य उठाए जाते हैं। ब्रिटेन के, के सदस्य ये सभी लोगों को मिला करके एक मिशन तैयार किया जाता है जिसका नाम होता है Cripps Mission. क्रिप्स इसलिए पड़ा होता है क्योंकि इसके जो नेता का नाम है वह स्टैफोर्ड क्रिप्स है, इस वजह से इसका नाम Cripps Mission पड़ जाता है। अब यहाँ पर इस मिशन को तैयार किया गया और भारत भेजा जाता है। जब Cripps Mission भारत के लिए निकलता है तो उस वक्त यह कहता है कि तुम्हें भारत पहुंचना है, वहां पर भारतीय प्रतिनिधियों से मिलना है और उसके साथ ही उनको अपनी शर्तें बतानी है, उसके बाद ही आगे का काम बढ़ाना है। भारत पहुंचने के बाद भारतीय प्रतिनिधियों से मिलता है। मेन बात है कि भारतीय प्रतिनिधियों से मिलना है। अब इसके बाद क्या करना है कि घोषणा करना है, क्या-क्या शर्तें हैं, इसके बारे में बात करना है। 30 मार्च 1942 को क्रिप्स प्रस्ताव की घोषणा की जाती है। अब यहाँ पर क्या होता है ये इंटरेस्टिंग है। अभी तक तो केवल माहौल तैयार किया गया था Cripps Mission को बनाने के लिए कि क्यों बनाया गया, जिसमें रोल था ही द्वितीय विश्व युद्ध का, वही मेन कारण बनता है और उसके बाद ही Cripps Mission तैयार होता है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि Cripps Mission का जो मेन उद्देश्य है वह यह है कि द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन को भारत का सहयोग मिल जाए, इसी वजह से Cripps Mission को भेजा गया है। अब आगे की बात करते हैं कि यह घोषणा क्या करने वाले हैं। अब यहाँ पर 30 मार्च 1942 को क्रिप्स का क्या प्रस्ताव है इसकी घोषणा की जानी है। 30 मार्च 1942 को क्रिप्स के प्रस्ताव की घोषणा होने वाली होती है, इस वजह से सारी तैयारियां होती हैं। ध्यान रखिएगा 30 मार्च 1942। इसके बाद माहौल तैयार किया जाता है बाकायदे, सारी चीजें तैयार की गई। एक तरफ हो गया Cripps Mission, इसके सभी सदस्य उपस्थित होते हैं, दूसरी तरफ भारत के जो सभी मेन मेन प्रतिनिधि होते हैं वो सभी उपस्थित होते हैं। जब माहौल बन गया घोषणा सुनने के लिए कि आखिर Cripps Mission ने क्या प्रस्ताव लेकर के आया है इंग्लैंड से, यहाँ पर भारत को सबसे पहली चीज पता चलता है वह है कि 1 सितंबर को, 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को ब्रिटेन ने यह घोषणा कर दिया है कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारत ब्रिटेन की तरफ से लड़ेगा। भारत सोचता है कि आखिर मैंने कब कहा कि मैं ब्रिटेन की तरफ से लड़ूंगा। अब गुस्सा तो आता है, साथ में उदासीपन भी, ये कैसी परिस्थिति है। काफी सारा माहौल बिगड़ता है, सोच विचार चलता है। भारत के सभी बड़े नेता मिलकर के इस बात पर चर्चा भी करते हैं। चर्चा करने के बाद फिर सोचते विचारते हैं। इसके बाद कहते हैं कि चलो अभी पहले ठहरते हैं, पहले ये सुनते हैं कि Cripps Mission का उद्देश्य क्या है।
क्या घोषणा करने वाले हैं, उसके बाद फिर बताते हैं कि आखिर ये घोषणा कर कैसे दिए। Cripps Mission की घोषणा में सबसे पहली चीज बताई गई कि आपको क्या करना पड़ेगा कि युद्ध में आप सहयोग देंगे, सहयोग जैसे ही आप दे देंगे मतलब कि फाइनली जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो जाएगा उसके बाद कि आपके भारत को डोमिनियन स्टेटस का दर्जा दे दिया जाएगा। डोमिनियन स्टेटस का मतलब यहाँ पर यह है कि भारत को चलाने के लिए चाहे वह आंतरिक रूप से हो चाहे बाहरी रूप से, वो सारी चीजों की जिम्मेदारी भारत को दे दी जाएगी। लेकिन उसके साथ ही एक चीज और भी होता है, वह यह होता है कि आपके भारत का जो उस वक्त मुखिया है वह ब्रिटेन का ही सदस्य होगा, मतलब कि जिसे वहां पर मुखिया बनाया जाएगा। जैसा कि अभी हमारा भारत स्वतंत्र है, किसी की गुलामी नहीं कर रहा है, हमारी आंतरिक व्यवस्था हो चाहे बाहरी व्यवस्था, सब कुछ अपने कंट्रोल में है। हमारे देश का जो राष्ट्रपति है वह हमारे ही भारत का है और इसके साथ ही हमने ही उन्हें चुना है, इसलिए सब कुछ हमारा अपना है। हमारे देश के चाहे प्रथम नागरिक से लेकर के सभी नागरिकों की बात की जाए, वह सभी हमारे ही देश के हैं। इस देश के किसी भी नागरिक पर किसी और का कोई कंट्रोल नहीं है, हम किसी के गुलाम नहीं हैं। तो उस वक्त डोमिनियन स्टेटस देने की बात कह दी गई। चलो भारत ने बैठा सुना, क्या ठीक है, सुनते हैं तुमको कि आखिर और क्या-क्या करने की बात कह रहे हो। उन्होंने सुना। दूसरा कह दिया गया कि युद्ध बाद संविधान निर्मात्री सभा का गठन किया जाएगा, मतलब कि जैसे युद्ध खत्म होगा संविधान निर्माण करने के लिए एक सभा का गठन किया जाएगा। बोले ठीक, और क्या करना है? उसके आगे Cripps Mission अपने प्रस्ताव को सुनाता है कि इसमें क्या होगा कि जो सदस्य होंगे वो प्रांतीय विधायकों द्वारा निर्वाचित किए जाएंगे। बोले ठीक है, और क्या किया जाएगा? उसके बाद बोले कि जो रियासतें हैं उनके द्वारा कुछ सदस्यों को मनोनीत किया जाएगा। बोले ये भी ठीक, और सुनाइए। इसके बाद Cripps Mission में यह कहा जाता है कि जब संविधान सभा का निर्माण किया जाएगा, संविधान का निर्माण हो जाता है और उसके बाद उसे लागू किया जाता है, तो यहाँ पर सभी देशी रियासतों, प्रांतीय विधायकों, प्रांतीय राज्यों, इन सबको यह आज़ादी होगी कि वह अपने हिसाब से उसे सुने, समझें। अगर उनको ऐसा लगता है कि इस नए संविधान को हम फॉलो नहीं कर पाएंगे तो इसलिए यहाँ पर उनको आज़ादी दे दी गई कि नहीं करना चाहते हो मत फॉलो करो, आप लोग क्या करो, अलग हो जाइए और उसके बाद अपना संविधान खुद बनाइए। इस Cripps Mission के प्रस्ताव में यह प्रस्ताव भी इसमें जोड़ दिया गया था। इसका मतलब है कि मतलब कि संविधान का निर्माण भी किया जाएगा, उसमें नियम भी बनाए जाएंगे, लोगों को पसंद आया तो ठीक है, नहीं पसंद आया तो अलग होकर के वो अपना संविधान निर्माण कर रहे हैं, टोटली अलग हो गए हैं इस तरीके से। इसके बाद इसमें यह भी कह दिया गया कि जो गवर्नर जनरल है उसको जो पहले से शक्ति दी गई है कि वो क्या-क्या चीजें कंट्रोल कर सकता है भारत में, वो अभी भी वही बना रहेगा। मतलब कि द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो जाने के बाद भी गवर्नर जनरल के पास वो सारी शक्तियां रहेंगी जो अभी तक थीं। इसके बाद यह भी कहा जाता है कि आपको डोमिनियन स्टेटस का दर्जा दे दिया गया है, ठीक है, लेकिन आपके देश की सुरक्षा का नियंत्रण एवं निर्देशन ब्रिटेन के हाथ में रहेगा। अब सारी चीजें भारत ने सुना, बैठा, देखा, बोले ठीक है, बोल लिए। अब इसके बाद हम बोलते हैं कि हमें क्या करना है, क्योंकि इतनी सारी चीजें तो आपने बोल दिया, अब इसे एक्सेप्ट करना है या नहीं करना है ये तो अब हमारे हाथ में है। अब बात करते हैं भारत की, कि भारत में बैठे कोई एक लोग तो नहीं है जो इस बात को सुन रहे थे। यहाँ पर कांग्रेस भी है, मुस्लिम लीग भी है, दलित वर्ग भी है, इसके बाद कई अलग-अलग वर्ग थे, सबके अपने विचार थे और इन सभी ने Cripps Mission के इस प्रस्ताव को सुना, समझा और उसके बाद फिर उन्होंने अपने-अपने तरीके से जवाब दिया। भारत में सबसे पहले बात करते हैं कि कांग्रेस ने Cripps Mission के इस प्रस्ताव को क्या कहा, स्वीकार किया या नहीं, इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले कहा कि भारत को पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए, डोमिनियन स्टेटस का दर्जा नहीं चाहिए। अब आप अपना डोमिनियन स्टेटस अपने पास रखे रहो, हमें नहीं चाहिए। इसके बाद कांग्रेस ने कहा कि देशी रियासतों के प्रतिनिधि के लिए निर्वाचन के स्थान पर मनोनयन की व्यवस्था, मतलब कि जो देशी रियासतें हैं अपनी मर्जी से किसी को भी प्रतिनिधि बना करके वहां पर मनोनीत कर देंगे, वहां पर निर्वाचन नहीं होगा। ठीक। इसके बाद कांग्रेस ने कहा कि प्रांतों को भारतीय संघ से पृथक होने की जो यह व्यवस्था है और पृथक संविधान बनाने की व्यवस्था है, ये दोनों ही व्यवस्था गलत है। इससे हमारे भारत की जो एकता है वह खत्म हो जाएगी और राष्ट्र की एकता खत्म होने का मतलब है कि सब कुछ खत्म होना। इसके बाद कांग्रेस कहते हैं कि सत्ता के त्वरित हस्तांतरण की योजना का अभाव है। इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने ये तो कह दिया कि युद्ध खत्म होने के बाद आपको ये सब दे दिया जाएगा, ये कर लीजिएगा, वो कर लीजिएगा, लेकिन डेट तो निश्चित बताई ही नहीं गई है। युद्ध कब खत्म होगा, कब दोगे, इसका कोई निश्चित तो है ही नहीं। गवर्नर जनरल की जो शक्तियां हैं वो पहले जैसी ही रहेंगी। इस पर भी कांग्रेस ने कहा कि ऐसा नहीं होगा, इसलिए Cripps Mission के इस प्रस्ताव को हम लोग स्वीकार नहीं करते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं मुस्लिम लीग के बारे में। मुस्लिम लीग की तो मांग थी कि पाकिस्तान की मांग को स्वीकार किया जाए। अब इस प्रस्ताव में पाकिस्तान की मांग को स्वीकार ही नहीं किया गया, इस वजह से Cripps Mission के इस प्रस्ताव को उसने अस्वीकार किया। दूसरा कारण क्या कि संविधान निर्मात्री परिषद के गठन का जो आधार सुनिश्चित किया गया है उसे स्वीकार नहीं किया इसने, कि ये भी अच्छा नहीं है। वैसे तो मुस्लिम लीग का कहना था कि संविधान निर्माण के लिए हमारे लिए अलग से संविधान सभा हो और हम अपने हिसाब से अपने प्रतिनिधि चुने, इसके बाद पाकिस्तान की मांग को कंप्लीट किया जाए। इस वजह से इसने भी कहा कि Cripps Mission के इस प्रस्ताव को हम स्वीकार नहीं करते हैं। दलित वर्ग का कहना था, मान लीजिए कि इस प्रस्ताव को हम स्वीकार कर लेते हैं तो इस वक्त वही होना है कि बहुसंख्यक हिंदुओं के कृपा पर हमें जीना पड़ जाएगा, और यही सोच करके उन्होंने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। इसके बाद बात करें अगर सिखों की, तो सिखों की अपनी चिंता थी कि अगर भारत का विभाजन होता है, यहाँ पर उनका जो पंजाब है वह उनसे छीन लिया जाएगा। उनकी सबसे बड़ी चिंता यही थी। इस वजह से उन्होंने भी इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर लिया। अब इसके बाद बात करते हैं इस Cripps Mission को लेकर के महात्मा गांधी ने और जवाहरलाल नेहरू ने, इन्होंने कुछ बातें कही थी। वह बातें कभी-कभार प्रीलिम्स एग्जाम में पूछा जाता है और कभी-कभार मेंस एग्जाम में भी पूछा जाता है। इसलिए Cripps Mission के इस चैप्टर को कंप्लीट करते हुए आपको इन बातों को भी ध्यान रखना चाहिए कि आखिर उन्होंने क्या कहा था। महात्मा गांधी जी कहते हैं कि यह आगे की तारीख का चेक था जिसका बैंक नष्ट होने वाला था। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि Cripps Mission योजना को स्वीकार करना भारत को अनिश्चित खंडों में विभाजित करने के लिए मार्ग प्रशस्त करना था। ये दोनों लाइनें काफी इंपॉर्टेंट हैं। मेंस एग्जाम में अक्सर इन लाइनों को यूज किया जाता है और कई बार लिखने के लिए तो कई बार क्वेश्चन पूछने के लिए।